गुद मॉरी आज़ हम हिंदी व्याकरत का पार्ट मुँँआवश्व को पढ़ेंगे मुँआवश्व क्योटे ईससे शर्ब होते हैं जो अपना सामाली अर्थ प्रकत ना करते हुए एक भीषिश अर्थ प्रकत करते हैं हम मुहाबरे कहते हैं, जिनको सुनने में, जिनको बोलने में हमें अच्छा लगता है, कोई सी भी बात अगर हम किसी से कहना चाहते हैं, और उसे अगर हम मुहाबरे में कहते हैं, तो हमें बोलने में भी अच्छी लगते हैं, और सामदे वाले को सुनने में भी अच्छी लगत जो पर रहे तो मुहाबर हे चालिय आते हैं आपके बाट में मुहाबर हिक nhất 5प में पहला है अंक आंक तूटना जैसे आपं कोई ने बोला खोeti वह तोड़ें अंक टूट रहा हैँ कि अगरा और सारी बढ़न में दर्द ऊला इसे मेरा अंग अंग तूट रहा है, तो वो एक मुहावरे में उसका प्रयोग हो जाता है, तो वो सुनने में सामने वाले को थोड़ा अलग सा लगता है, और अच्छा लगता है, अंगूथा दिखाना, अंगूथा दिखाना मतलब क्या होता है, मना कर देना, किसी भी काम के मना कर देना, आज मैंने जब राजू से कॉपी मांगी तो उसने मुझे अंगूठा दिखा दिया, मना कर दिया भी हम बोल सकते हैं, मैंने राजू से कॉपी मांगी तो उसने मुझे अंगूठा दिखा दिया, लेकिन अगर हम इसे मुहावरे में बोलेंगे, तो मना कर दिया म अंधा जो होता है वो लाठी टेक के चलता है तो अंधी की लाठी का मतलब क्या होता है एक मात्र सहारा जो अंधा लेखती है उसका एक मात्र सहारा उसकी लकड़ी होती है लाठी होती है जिसको टेक टेक के वो सारे रास्ते को पार करता है तो अब इसी को अगर हम मुहावरे क रूप में एक मात्र सहारा उसका मतलब होता है ना, तो श्रवण कुमार अपने माता पिता के लिए अंधे की लाठी थे, मतलब वो एक मात्र सहारा थे, उनके जुमाबाब थे श्रवण कुमार के, उनका वो एक मात्र सहारा थे अपने माता पिता का, तो इसलिए हम उनको ऐसे भी बोल सकते हैं कि श्रवनुकमार अपने माता-पिता के अंधे की लाठी थे अकल का दुश्मन यानि एकदम मूर्ख कोई विक्तिय सा होता है जिसको हमने बार-बार कोई बात समझाते हैं लेकिन उसे समझ नहीं आती है वो इस चीज को समझना ही नहीं चाहता है तो हम क्या वहतले हैं तो पिक्कुल मूर्ख है escaping का दुश्मन भी हम उसको बोल सकते हैं रोमेश को कोई मेहर्तूपूं नहीं मत शोपना अकल का दुश्मन है कोई विक्ति मूर्ख होता है और यदि कोई उसको हमसे पूछता है कि मैं उसे की काम दे दू तो अपने उससे बोलेंगे वह एक्टम बूर्ख है तो हम उसको क्या बोलेंगे अकल का तुष्मन उसको कोई काम जरू की काम मत सोपना क्योंकि वह अकल का तुष्मन है मतलब बूर्ख है उसे कोई बात समझ मे नहीं आती है, आख लगना यानि नीद आना, आख लगना बत्ता है नीद आना मेरी आख लग गई, बस में बेटते से ही आज मेरी आख लग गई, या क्लास के लीचर पढ़ा रहे तो मेरी आख लग गई, तो नीद आना, जब हमें बार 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 नीद आती तो मुझे नीद यह बोलने के बचाए अगर हम इसा बोलते हैं कि आख न गई तो वो मुहावरा हो जाता है टीवी देखते देखते कम मेरी आख लगते ही मुझे पता ही नहीं पड़ा तो आख लगना यानि नीद आ जाना आखे बिच्छाना यानि प्रतीक्षा करना सब लोग आयोध्या के सारे लोग राम जी के इंतजार में आखे बिच्छाय बैठे थे यानि प्रतीक्षा कर रहे थे कि कम राम जी आयोध्या में आए तो आखे बिच्छाना का मतलब क्या होता है प्रतीक्षा करना आखे दिखाना आखे बिच्छाना यानि प्रतीक्षा करन कोई किसी को बहुत आँख दिखाता है उसको बोलते हैं क्रोध करना चम मैंने राधियक का विरोध किया तो मुझे आँख दिखाने लगा किसी का भी आप नाम ले सकते हो, कि मैंने उसके काम का विरोध किया, तो वो मुझे आख दिखाने लगा, यानि गुस्ता करने लगा, मौनिटर ने जब किसी बच्चे का नाम लिखा, तो वो उसे आख दिखाने लगा, मतलब उसके उपर क्रोध करने लगा, उसे डराने लगा आकाश से बाते करना यानि बहुत उंचा होना उसका नाम उस बहुत आकाश से बाते करता है मतलब बहुत उंचा होना जिसे न्यू यार्ट के की इमारते आकाश से बाते करती है मतलब बहुत बड़ी बड़ी होना तो युवियारत में जो हिमारते हैं वो बहुत बड़ी बड़ी है आकाश पाताल का अंतर होना यानि बहुत जादा अंतर होना एक इधर तो एक इधर बहुत जादा अंतर जब दो लोगों में होता है तो हम उसे बोलते हैं आकाश पाताल का अंतर होना जैसे आकाश उपर है और पाताल नीचे दोलों के बीच में कितना अंतर है तो अगर उनको किसी का अंतर बताना है बहुत चादा अंतर है दोलों को में तो हम उसको कहेंगे आकाश पाताल का अंतर होना उसमें राकेश ची और उनके भाई में आकाश पाताल का अंतर है राकेश ची और उनके भाई में दोनों में अंतर है एक बहुत गुस्से वाले हैं और एक पिल्कुल नरम दिल के हैं तो हम कहेंगे दोनों में आकाश पाताल का अंतर है पिर आग बबूला होना यानि बहुत जादा प्रोधित होना आख दिखाना यानि प्रोध आना था है न और आग बबूला होना यानि बहुत जादा प्रोधित होना किसी बार पर बहुत जादा गुस्सा हो जाना जब पिताजीं को उनके जरूरी कालचाथ नहीं मिलें तो आग पूभूला हो गए धर में बापाने कोई सावाte करें नहीं मिला तो तो प्या हो जाते हैं आग पूभूला, वो जादा उन्हें बूस हो जाती है मैंने यही तो रखा था समान मुझे भिलाने हैं, यह लिए ऐसे करके ना, फिर कुछ और है, आग में घी डालना, आग में घी डालने का मतलग क्या होता है, क्रोध को और भड़काना, जब तो लोगों की लड़ाई होती है, तीसरा जाके हाँ, तु जीनते गा, तु इसको महा तु ऐसा कर, ऐसे करके बोलते हैं, मतलब आग में घी डालने का का म, दो लोग तु लड़ाई को अलग करने के बचाए, आप चाके और उन से कहने लगो कि नहीं, तु तो ऐसे कर, ऐसे कर, तो वो होता है, आग में घी डालना, या फिर कोई किसी से गुस्सा है, तो अपन च कर सोना, मतलब एकडम निश्चित होकर सोजाना, किसी चीज की कोई फिक करना होना, कि सुबह हमें स्कूल जाना है, कि हमें पढ़ाई करना है, कोई चिंताना होना, आराम से निश्चित होकर सोजाना, उसे कहते हैं, घोड़े बेच कर सोना, है ना, जैसे परिक्षा की बाद बच्चे घोड़े बेच कर सू जाते, जिसे एक्जाम खतम होते हैं, उसके बाद बच्चों को एक्तम टेंशन फ्री हो जाते हैं, उसको यह नहीं कि सुभी चलती उठके पढ़ाई करना हैं, एक्जाम देने जाना हैं, कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ हैं, यह से कोई चिंटा आराम से सोते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, गोड़े बेच कर सुना, दुम दबा कर भागना मतलब दर कर भाग चाना, दुम दबा कर भागना जम आई रड़ने और उसने जैसी भारती सेनिपो method को आ पर देखा खड़े हुए, तो वह दुब दबा कर भाग चाना, दर के मारे उसे भाग गई, दम तोड़ना याने मर जाना, दम तोड़ना का मतलब होता है मर जाना, डाल में कुछ काला होना, मतलब संदे ही की बात होना, कुछ संदे होना, कुछ ही शक होना, कि हाँ जरूर या कुछ ना कुछ है डाल में काला है, तो अपन बहाद ही गए धर म में कुछ और किसीं ने आकि हमारे घर की तलाशी लीओ, तो वहाँ क्या ओलएगे देल में कुछ काला है हम दिमाग सात्री आसमान पर होना गमन्ड होट, किसी कई कार ऊष्छण होताना आप Só感じ वर्यजर कर दिमागा सात्री आसमान पर तंह मतलब उसे बहुत घमड है, कि मैं तो बहुत अच्छा हूँ पढ़ने में, या मैं बहुत अच्छी हूँ पढ़ने में, मैं तो हमेशा फस्ट रेकलाती हूँ, तो यह वाली बात को हम क्या कहलेंगे, दिमाग सात्वे आसमान पर होना, मतलब बहुत घमड होना, धूल में मिल मिला देना मतलब नश्ट प्रष्ट कर देना, किसी भी चीच को पूरी तरह से खतम कर देना, उसको हम क्या बोलते हैं धूल में मिला देना, भार्ती सेना ने पाकिस्तानी सेना को नश्ट प्रष्ट कर दिया, धूल में मिला दिया, उसको मतलब पूरी तरह से खतम करना, ना कर याने बहुत दिलता दिखाते हुए किसी से विंती करना ये पहले तो अपनने गलती कर दे ही मकबी ने कुछ बोला उपको जवाब दे दिया उपकी बात नी सुनी पर बात में ज़ीलाईज हुआ कि नहीं याँ उपने ये गलती कर दिये तो बार-बार मम्मी सौरी अब हम ऐसा नहीं करेंगे, सौरी मम्मी उपको माफ कर दो ऐसे करके बार-बार उपके सामने विंती करना कि वो आपको माफ कर दे उसको क्या भूती है? नाक रगड़ना फिर डस से मसना होना, अपनी जिद पर अडे रहना यह तो बच्चों में बहुत आदत होती है, डस से मसना होना अपनी जिद पर अडे रहने किसी चीश के लिए, आप से किसी काम के लिए बोला गया है और आप उस काम को करने ही ऐसे बाले हो बहले ही कितने भी वह गलत भी है, कुछ भी हो अपनी बात से टस से मस ना होना, जित पर अडे रोना, नहीं मुझे तो आज अपने फ्रेंड के साथ फिल्म देखने जाना ही है, बले ही मम्मुनी पापा अमना करें तो भी नहीं, मैं तो आज चाती मानूंगा, टस से मस ना होना, उसको क्या होते हैं? अपनी जित पर अडे रहना, टांग अडाना, बेकार में दखल देना, दो लोगों की कोई बात हो रही है, उसमें चाके बीच में चबरन में अपनी टांग अडाना, अपनी बात बीच बीच में बोलना, याने टांग अडाना, फिर घी के लिए जलाना मतलब खुशिया मनाना खीके लिए जलाना का मतलब होता है खुशिया मनाना जब राम जी अयोध्या वापस आए तो अयोध्या वासियोंने खीके लिए जलाए मतलब खुशिया मनाई सभी के घरों में दीपक चले और सबने बहुत खुशिया मनाई की फिर दात खटे करना, बुरी तरह हरा देना, दात खटे करना का मतलब होता है, बुरी तरह से हरा देना, दुश्मनों को दुश्मनों के दात खटे कर दिये, तो मतलब बुरी तरह से उन्हें हमने हरा दिया, दूर से नमश्कार करना याने पास ना आने देना, भैया मैं तो उ विशेश करते हैं कि उसके पास ना जाने, फिर किसी ने पुछा अच्छा तुम उसे चानते हो क्या अपने में या उससे दूसे में मश्काल कर लेते हैं, मतलब हम उसके पास जाते भी नहीं है और ना उससे हम अपने पास आने देते हैं, तो यह होते हैं मुहाबरे, भी आप यानि बना कर देना, राजु से कौपी मांगने पर उसने मुझे अंगुठा दिखा दिया, जब में राजु से कौपी मांगी, तो उसने मुझे अंगुठा दिखा दिया, यह होते हैं मुहावरे, और लोकोक्तिया क्या होती है, लोकोक्तिया होती है, जो लोक में प्रचलित ह रिखियाने लोगों विक रुटती को जो रहने फासी अपने लोग उते हैं दुनिया में वो लोग उसके आधारित वन गया लेते हैं उन्हें हम लोगों के ख़ते है। ठीके वेटा। ठाइककू